आप सभी को मेरी नमस्कार। देखिए, कई बार ऐसा होता है कि गाड़ी चोरी हो जाती है और इस संबंध में कई प्रकार से प्रश्न आते हैं, तो ऐसे में किस प्रकार से इन प्रश्नों को देखना चाहिए। ऐसा ही एक प्रश्न 5 दिसंबर 2014 को आया था और इस प्रश्न को होरारी नंबर 151 यानी 151 के द्वारा दोपहर के दो बजकर उनसठ मिनट दिल्ली में इस प्रश्न को लिया गया। तो सबसे पहले तो हम ये देखेंगे कि जो प्रश्न है जातक का किस प्रकार से वो सार्थक है। प्रश्न की सार्थकता के लिए हम चंद्रमा को देखते हैं। चंद्रमा छठे भाव में स्थित है, नौवें भाव का स्वामी है, सूर्य के नक्षत्र में। सूर्य जो है पहले भाव में स्थित है, दशम भाव का स्वामी है। चंद्रमा आगे बुध के उपनक्षत्र में, बुध जो है पहले भाव में स्थित है, आठ ग्यारह का स्वामी है। तो यहाँ पर वाहन की बात हो रही है। तो सबसे पहले तो ये ध्यान दें, चौथा भाव जो होता है वाहन का होता है और उसके गुम होने या उसके नुकसान के विषय में आठवां भाव जो है गुमशुदा, बारहवां भाव जो है नुकसान, ये इस, जो है इस प्रकार से इसको हम देखते हैं। तो यहाँ पर चंद्रमा जो है उसकी यदि हम स्थिति देखें और इसके अलावा चंद्रमा सप्तम भाव में लगन के ऊपर दृष्टि दे रहा है, जहां पर सूर्य, शुक्र, बुध, शनि है। तो क्या चंद्रमा की दृष्टि जो है, जो है क्या वो युति वाली दृष्टि है? तो इसके लिए चंद्रमा की डिग्री, चारों ग्रहों की डिग्री देखकर हम इसको समझ सकते हैं। तो यहां पर इसको आसानी से देखने के लिए चंद्रमा छठे भाव में स्थित है, नौवें का स्वामी है और यहाँ पर यदि हम देखते हैं चंद्रमा की सातवें भाव के साथ भावयुति है और चंद्रमा की शनि के साथ यदि देखें तो आस्पेक्ट जैसे कि यहाँ पर 12 3 4 यानी कि शनि के साथ उसकी युति दृष्टि बन रही है। तो यहाँ पर शनि जो है बारहवें भाव में स्थित है, तीन चार का स्वामी है। बारहवां भाव जो है वो परेशानी का, वरीज का, यानी कि व्यय का, नुकसान का। इसके अलावा तीन और चार भाव का स्वामी, तीसरा और चौथा भाव, चौथा भाव वाहन का, तीसरा भाव जो है वो वाहन का यानी कि चौथे का व्यय भाव हुआ। तो यहां पर चंद्रमा जो है तीन चार बारह इसके द्वारा इस स्थिति को साफ तौर पर स्पष्ट कर रहा है। तो यहां पर हम कह सकते हैं कि चंद्रमा जो है युति दृष्टि के द्वारा जो कि शनि के ऊपर है तीन चार बारह और उपनक्षत्र पर आठवां भाव, तो गुमशुदा वाहन के संबंध में जो है स्थिति स्पष्ट हो रही है। अब इसके बाद यदि हम नियम को देखते हैं तो नियम के लिए यहाँ पर आप ध्यान में रखें कि नियम दो प्रकार से किस प्रकार से हम देख सकते हैं कि ग्यारहवां भाव क्योंकि लाभ का भाव होता है, इच्छा पूर्ति का भाव होता है, क्या मेरा वाहन मिलेगा, तो ऐसे में ग्यारहवें भाव का उपनक्षत्र स्वामी चौथे भाव, छठे भाव प्राप्ति, ग्यारहवां भाव लाभ का कारेश हो तो गुम हुआ या चोरी हुआ वाहन जो है वो मिल सकता है, वो भी इन्हीं भावों के कारेश ग्रहों की दशा, अंतर्दशा, प्रत्यंतरदशा में। इसी प्रकार से आठवां भाव जो होता है वो मिसप्लेस या गुम हुआ, उसको हम समझते हैं। आठवें भाव का उपनक्षत्र स्वामी, चौथे भाव वाहन, छठा भाव प्राप्ति, आठवां भाव जो कि गुम हुआ है या गुमशुदा, और ग्यारहवां भाव लाभ या इच्छा पूर्ति का कारेश हो तब गुम या चोरी हुआ वाहन मिल सकता है, वो भी इन्हीं भावों के कारेश ग्रहों की दशा, अंतर्दशा, प्रत्यंतरदशा में। इसी प्रकार से इन्हीं नियमों को यहाँ पर इंग्लिश में भी जो है एक्सप्लेन किया गया है। तो यहाँ पर अब हम ध्यान देंगे, सबसे पहले हम देखेंगे ग्यारहवें भाव का उपनक्षत्र स्वामी शनि है, आठवें भाव का उपनक्षत्र स्वामी जो है राहु है। तो इनको हम देखेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे ग्यारहवें भाव का उपनक्षत्र स्वामी शनि, यानी कि ग्यारहवें भाव का उपनक्षत्र स्वामी जो है शनि, क्या चार छह ग्यारह भावों का कार्य हो रहा है? सबसे पहले हम इसको देखेंगे। तो यहां पर ग्यारहवें भाव का उपनक्षत्र स्वामी शनि है, शनि बारहवें भाव में स्थित है, तीन चार का स्वामी है, अपने ही नक्षत्र में रीइंफोर्स है, बारहवें भाव में स्थित है, तीन चार का स्वामी है, और आगे अपने ही उपनक्षत्र में बारहवें भाव में स्थित है, तीन चार का स्वामी है। तो यहाँ पर तीन चार बारह ये भाव आ रही हैं, जबकि हम ये देख रहे हैं कि चौथा भाव तो यहाँ पर आ रहा है कि चौथा भाव जो है चार छः ग्यारह में से चौथा भाव आ रहा है। तो इसको क्योंकि शनि जो है लगन में और चंद्रमा के ऊपर उसकी युति दृष्टि है, तो चंद्रमा जो है छठे भाव में स्थित है, नौवें का स्वामी है, तो छठा भाव हमें चंद्रमा के द्वारा मिला। इसको यदि मैं इस तरह से देखूं तो शनि जो है बारहवें में स्थित है, तीन चार का स्वामी है और चंद्रमा के ऊपर उसकी युति दृष्टि है, चंद्रमा जो है छठा भाव दे रहा है। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि शनि जो है चार छः ग्यारह में से चार और छः भावों का कारेश है, यानी कि वाहन और उसकी प्राप्ति। तो यहाँ पर ये प्रॉमिस जो है पूरा हो रहा है। और इसलिए क्योंकि शनि अपने ही नक्षत्र में, अपने ही उपनक्षत्र में रीइंफोर्स्ड भी है, तो ये चार और छः भाव जो हैं एक तरह से रीइंफोर्स्ड होकर वाहन और प्राप्ति को दर्शा रहे हैं। अब इसके बाद हम आठवें भाव के उपनक्षत्र स्वामी को देखें। आठवें भाव का उपनक्षत्र स्वामी राहु है।
और यहाँ पर जैसा कि हमने जो नियम देखा था, आठवें भाव का उपनक्षत्र स्वामी चार छः आठ ग्यारह में से किसी का कारेश हो, चार वाहन छह प्राप्ति, आठवां गुमशुदा, ग्यारहवां लाभ या इच्छा पूर्ति, तो गुम हुआ या चोरी हुआ वाहन मिल सकता है, वो भी इन्हीं भावों के कारेश ग्रहों की दशा, अंतर्दशा, प्रत्यंतरदशा में। तो आठवें भाव का उपनक्षत्र स्वामी है राहु। अब उसकी हम स्थिति देखते हैं। राहु जो है ग्यारहवें भाव में स्थित है, यानी कि लाभ भाव में स्थित है। और इसके अलावा राहु को यदि हम देखते हैं तो वो बुध की राशि में है। बुध जो है पहले में स्थित है, आठ ग्यारह का स्वामी है। तो यहाँ पे हमें राहु जो है आठ और ग्यारह भाव दे रहा है। राहु चंद्रमा के नक्षत्र में छठा भाव और राहु जो है आगे शुक्र के उपनक्षत्र में एक सात बारह। और यहाँ पर यदि हम देखते हैं तो राहु जो है ग्यारहवां भाव, छठा भाव, चौथा भाव, चार छः आठ ग्यारह सभी भावों को दर्शा रहा है। तो यहाँ पर आठवें भाव का उपनक्षत्र स्वामी चार छह आठ ग्यारह में से अधिकतर का कारेश है, तो गुम हुआ वाहन जो है मिल सकता है। अब ये कब मिलेगा यदि हम देखना चाहें तो जैसा कि बताया गया था चार छह आठ ग्यारह भावों के कारेश ग्रहों की दशा, अंतर्दशा, प्रत्यंतरदशा में, तो चार छह आठ ग्यारह। अब यहां पर देखिए, सबसे पहले देखने की बात है कि महादशा जो है वो सूर्य की चल रही थी उस समय, अंतर्दशा जो है बुध की चल रही थी। तो यदि हम ये देखते हैं कितने समय की थी, तो सूर्य की महादशा और बुध की अंतर्दशा, यानी कि सूर्य की महादशा 18 दिसंबर 2016 तक 16 तक और बुध की अंतर्दशा जो है 13 अगस्त 2015 तक। और प्रश्न जो पूछा गया था 5 दिसंबर 2014, यानी कि ये पीरियड जो है लंबी अवधि का है। तो सूर्य की महादशा और बुध की अंतर्दशा चार छः आठ ग्यारह भावों की कारेश होनी चाहिए। तो यहाँ पर हम देखते हैं चौथे भाव के कारेश शनि, छठे के जो हैं राहु चंद्र मंगल, आठवें के जो हैं बुध शुक्र गुरु सूर्य केतु बुध, और ग्यारहवें के जो हैं राहु बुध शुक्र गुरु सूर्य केतु बुध। तो यहाँ पर सूर्य और बुध जो हैं, सूर्य और बुध ग्यारहवें भाव के, आठवें भाव में भी यदि हम देखते हैं सूर्य और बुध जो हैं कारेश के रूप में दिख रहे हैं। तो एक तरह से चार आठ ग्यारह या फिर चार छः आठ ग्यारह के संयुक्त रूप से कारेश में सूर्य और बुध जो हैं आ रहे हैं। प्रश्न के समय प्रत्यंतर दशा जो है शुक्र की चल रही थी, तो शुक्र को हम देखते हैं तो शुक्र भी जो है ग्यारहवें भाव के कारेश में है। और इसके अलावा यदि हम देखते हैं आठवें भाव के कारेश में भी शुक्र है।
तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि सूर्य, बुध, शुक्र की दशा में जो है वाहन मिल सकता है। अब जिस प्रकार से सूर्य, बुध, शुक्र जो हैं चार आठ ग्यारह भावों के कारेश ग्रहों के दशा, अंतर्दशा, प्रत्यंतरदशा के रूप में यहाँ पर हैं और चार आठ ग्यारह भावों के कारेश ग्रहों में भी सम्मिलित हैं, तो आगे ये किस प्रकार से अपने अपने उपनक्षत्र पर दर्शा रहे हैं वो भी हम देखेंगे। तो सबसे पहले सूर्य को देखें जो कि महादशा स्वामी है। सूर्य केतु के उपनक्षत्र में है जो कि दो पाँच नौ भावों को दर्शा रहा है और दूसरा भाव जो होता है मूवेबल प्रॉपर्टी का होता है, तो वाहन जो है वो भी मूवेबल प्रॉपर्टी के अंतर्गत आता है, तो इसलिए ये यहाँ पर पॉजिटिव है। उसके बाद अंतर्दशा स्वामी बुध, बुध को यदि हम देखते हैं तो ये अपने उप अपने ही उपनक्षत्र में है जो कि आठ और ग्यारह भावों को दर्शा रहा है, यानी कि गुम और लाभ प्राप्ति को, तो ये भी पॉजिटिव है। उसके बाद शुक्र को यदि हम देखते हैं तो शुक्र जो है वो शनि के उपनक्षत्र में है और यहाँ पर हमें चौथा भाव जो है वो मिल रहा है। तो एक प्रकार से हम कह सकते हैं कि सूर्य, बुध, शुक्र यानी कि तीनों दशा स्वामी जो हैं उपयुक्त हैं। और सूर्य, बुध, शुक्र क्या रूलिंग ग्रहों में मौजूद हैं, इसके लिए यदि हम देखते हैं तो तो यहाँ पर रूलिंग ग्रहों में देखने के लिए, क्योंकि ये पुराना उदाहरण है तो इसलिए रूलिंग ग्रहों में देखने के लिए यहाँ पर मैं उस समय का जो है मौजूदा टाइम के समय को हम देखेंगे। और यहाँ पर जो रूलिंग ग्रह हैं केतु, मंगल, सूर्य, शुक्र, शुक्र, तो जैसा कि महादशा स्वामी सूर्य जो है रूलिंग ग्रहों में मौजूद है, शुक्र जो है प्रत्यंतर दशा स्वामी वो भी रूलिंग ग्रहों में मौजूद है दिन स्वामी के रूप में और चंद्रमा के राशि स्वामी के रूप में। अंतरदशा स्वामी बुध जो है यदि हम देखें तो पहले पांच रूलिंग ग्रहों में जो है वो नहीं दिख रहा, लेकिन अंतर्दशा बुध की लंबी अवधि की है तो क्या वो सिक्स सेंस के रूप में हमें दिख रहा है? तो यदि हम देखें तो चंद्रमा जो है, चंद्रमा का उपनक्षत्र बुध रूलिंग ग्रहों में सिक्स सेंस के रूप में हमें यहाँ पर बुध जो है दिख रहा है। तो यानी कि सूर्य, बुध, शुक्र तीनों ही दशा स्वामी जो हैं रूलिंग ग्रहों में भी मौजूद थे। अब हम अपने चार्ट पर वापस आते हैं।
तो यहाँ पर सूर्य बुध शुक्र जो कि 28 जनवरी 2015 तक, तो तब तक या इससे पहले जो है वाहन मिल जाएगा। और यहाँ पर आपको बता दूं कि 9 दिसंबर 9 दिसंबर को सूर्य बुध शुक्र शुक्र की दशा में जातक को उसका वाहन जो है वापस मिल गया था। 5 दिसंबर 2014 को पूछा था, 9 दिसंबर 2014 को जो है वाहन मिल गया था। तो यहाँ पर इस उदाहरण को आप समझ सकते हैं। धन्यवाद।